हेलो दोस्तों, आप सभी के कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी के बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं झारखंड jssc_CGL का प्रैक्टिस सेट नंबर 9। इससे पहले दोस्तों हम लोग ऑलरेडी 8 सेट को कवर कर चुके हैं। अगर आप मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं, सारा वीडियो का हम प्लेलिस्ट बना दिए हैं। दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ हम लोग कवर करने वाले हैं सामान्य अध्ययन को। आपको पता होगा कि झारखंड jssc_CGL में टोटल सामान्य अध्ययन से 30 प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज की सेशन को जल्दी से शुरुआत करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है वो आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न क्या है, किसी देश ने वस्तु एवं सेवा कर सबसे पहले लागू किया था, वह देश का नाम बताना है आपको जो देश सबसे पहले वस्तु एवं सेवा कर सबसे पहले लागू किया था। तो वह देश है दोस्तों फ्रांस। ऑप्शन नंबर पहला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों फ्रांस जीएसटी जो है वो 1954 में लागू किया था। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। दोराबजी टाटा द्वारा Tata iron and steel company यानी टिस्को की स्थापना किस वर्ष में की गई? किस वर्ष किया था वो वर्ष आपको नाम बताना है। तो वर्ष है दोस्तों 1907। ऑप्शन नंबर पहल बी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी 1907। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न पे। खेल नृत्य रूप थोड़ा का संबंध किस राज्य से है? बताना है थोड़ा का संबंध किस राज्य से है। तो वह राज्य दोस्तों हिमाचल प्रदेश। ऑप्शन नंबर जो है डी वाला राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित की गई पत्रिका का नाम क्या था? तो याद रखना दोस्तों वो पत्रिका का नाम इंडियन ओपिनियन था, यानी ऑप्शन नंबर जो है इसका सी वाला राइट आंसर हो जाएगा, इंडियन ओपिनियन। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग आते हैं अगला प्रश्न 5 नंबर प्रश्न है, दो ग्रह जिसके उपग्रह नहीं है वे हैं। आपको वो दो ग्रह, वो आपको दो ग्रह का नाम बताना है जिसका कोई उपग्रह नहीं है। तो दोस्तों बुध एवं शुक्र। ऑप्शन नंबर जो है इसका बी वाला राइट, एक second, option number B right answer हो जाएगा, बुध एवं शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है। दोस्तों यहाँ से एक और प्रश्न पूछता है कि शुक्र जो ग्रह है वो सबसे चमकीला ग्रह है। पूछेगा सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है, आपको बताना है शुक्र। शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह होता है, ठीक है, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है। अगला है, भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार उल्लेखित हैं? आपको बताना है भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार उल्लेखित हैं, तो याद करना है 6 है। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए आते हैं हमारा अगला प्रश्न पे।
अगला है सात नंबर, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो उनका नाम है दोस्तों लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन नंबर पहला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मसाई निम्न में से किस देश की जनजाति है? आपको बताना है मसाई किस देश की जनजाति है। तो याद दोस्तों जो मसाई वो केन्या की जनजाति है। ऑप्शन नंबर जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं नौ नंबर प्रश्न, देखिए लावनी लोक नृत्य भारत की किस राज्य से संबंधित है? बताना है कौन सा राज्य से संबंधित है। तो राज्य है दोस्तों महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर जो है इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे। अगला है दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है, आज़ाद बचपन की ओर नामक पुस्तक किस लेखक द्वारा लिखी गई है? आपको बताना है आज़ाद बचपन की ओर नामक पुस्तक किस लेखक द्वारा लिखी गई है। तो याद रखना है दोस्तों कैलाश सत्यार्थी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर पहला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संसद में वित्तीय बजट कौन प्रस्तुत करता है? आपको बताना है भारतीय सं-, भारतीय संसद में वित्तीय बजट कौन प्रस्तुत करता है। तो याद रखना है दोस्तों वित्त मंत्री। ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का सी राइट आंसर हो जाएगा, वित्त मंत्री। दोस्तों भारत में प्रथम जो बजट है वह 1860 में पारित किया गया था। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, लोधी राजवंश का अंतिम शासक कौन था? लोधी राजवंश का अंतिम अंतिम शासक कौन था? तो याद आए दोस्तों लोधी राजवंश का अंतिम शासक इब्राहिम शाह लोधी था, यानी ऑप्शन नंबर जो है इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत की सबसे लंबी नदी का नाम बताइए। भारत की सबसे लंबी नदी, तो आप सभी पता होगा दोस्तों वह है गंगा नदी। ऑप्शन नंबर बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से एक प्रश्न और पूछता है कि गंगा नदी की कुल लंबाई कितना है? तो याद करना है दोस्तों 2525 किलोमीटर है, ठीक है, 2525 किलोमीटर। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ वर्ष में किया गया था, यानी कौन सा वर्ष में किया गया था? तो वह सबको याद रखना है दोस्तों 1942। महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ 1942 ईस्वी में किया गया था। Option number B right answer हो जाएगा। आते हैं अगला प्रश्न पे। दोस्तों हम लोग बहुत ही कम समय लेकर इस प्रैक्टिस सेट को कवर करेंगे, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के पास भी बिल्कुल समय नहीं होगा, तो आप लोग मात्र मेरे साथ 10 से 12 मिनट बने रहें, ठीक है, उतना में ही पूरा कवर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस स्वतंत्रता सेनानी ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? तो बताना है किसने पहली बार राष्ट्रपिता कहा था महात्मा गांधी को। तो उनका नाम है दोस्तों Subhash Chandra Bose. Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, भौतिक शास्त्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति का नाम बताइए। प्रथम भारतीय व्यक्ति का नाम बताना है आपको। तो उनका नाम है तो C V Raman. Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न है, ए सुटेबल बॉय पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताना है ए सुटेबल पुस्तक के लेखक कौन है। तो याद रखना है तो विक्रम सेठ है। विक्रम सेठ ऑप्शन नंबर पहला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति किस वर्ष अपनाई गई थी? कौन सा वर्ष अपनाया गया था? तो वर्ष तो 2001। ऑप्शन नंबर जो है इसका ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न पे। उन्नीस नंबर प्रश्न है, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? बताना आपको कहाँ पर ये स्थित है। तो दोस्तों ये लखनऊ में है। कहाँ है? लखनऊ। और लखनऊ कहाँ है दोस्तों? यूपी में है, यानी उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, भारतीय भाषाओं में हिंदी के बाद विश्व में कौन सी भाषा अधिकतम बोली जाती है? बताना है हिंदी के बाद विश्व में कौन सी भाषा अधिकतम बोली जाती है? तो बताइए तो बंगला। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग हमें कमेंट कीजिएगा कि आपको तीस प्रश्न में से कितना प्रश्न का आंसर पहले से आता था, ठीक है, जरूर कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट है, तुर्की की राजधानी क्या है? आपको बताना है तुर्की की राजधानी क्या है। तो बताना दोस्तों अंकारा है। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अंकारा। नेक्स्ट है, इनमें से किसने भारत के प्रधानमंत्री के रूप में सबसे अधिक समय कार्य किया है? बताना है इनमें से किसने भारत के प्रधानमंत्री के रूप में सबसे अधिक समय कार्य किया है? तो वो है दोस्तों आप लोग का जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ऑप्शन नंबर जो है पहला राइट आंसर हो जाएगा। जवाहरलाल नेहरू ये उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ चौंसठ तक किए थे, है ना। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर कब तक किए थे? उन्नीस सौ चौंसठ तक, सबसे लंबा कार्यकाल। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है, लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? लोकसभा में कितनी हो सकती है? तो दोस्तों पाँच सौ बावन हो सकता है। ऑप्शन नंबर जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं, लेकिन दोस्तों वर्तमान में लोकसभा में 545 सदस्य है ना, अगर वर्तमान में लगा देगा यहाँ पर तो वर्तमान में 545 सदस्य है।
नेक्स्ट अगला प्रश्न, पेरियार टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? बताना है पेरियार टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो राज्य दोस्तों Kerala. Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, सबसे गर्म ग्रह का नाम बताइए। सबसे गर्म ग्रह का आपको नाम बताना है। तो अगर है दोस्तों शुक्र ग्रह। Option number B right answer हो जाएगा। दोस्तों शुक्र ग्रह को सुबह का तारा भी कहा जाता है ना, सुबह, सुबह का तारा, सुबह का तारा भी शुक्र ग्रह को कहा जाता है और शाम का तारा भी कहा जाता है, ठीक है। कहीं कहीं सुबह का तारा भी लिखा रहे, कहीं कहीं शाम का तारा भी लिखा रहेगा, तो शुक्र ग्रह को ही कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न। देखिए, महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी क्या थी? बताना है महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी क्या थी? तो दोस्तों लाहौर थी। Option number D right answer हो जाएगा। दोस्तों आप लोग कमेंट कीजिएगा कि लाहौर कहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट है, राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? राज्यसभा सदस्य का याद रखना है दोस्तों छः वर्ष का होता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। और अगला प्रश्न है, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री पुस्तक के पुस्तक को किसने लिखा? किसने लिखा आपको नाम बताना है। तो उनका लेखक है दोस्तों जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, भारतीय संविधान का भाग चार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जो भाग चार है वो निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? क्या दोस्तों इसका जो संबंध है वो है राज्य के नीति निदेशक तत्वों से। ऑप्शन नंबर जो है इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आज का आखिरी प्रश्न तीस नंबर, आज का आखिरी प्रश्न है, टोडरमल किस मुगल शासक के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री है? बताना है टोडरमल किस मुगल शासक के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री है? तो यह है दोस्तों अकबर का। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करेंगे कि ये प्रैक्टिस सेट आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा है और हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और पहला बार मेरे चैनल में आए होंगे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों मैंने कभी भी पूरा वीडियो में नहीं बोलता कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको अच्छा लगेगा तो ही आप लास्ट में सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।